वीडियो अगर आपको अच्छा लगेगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है ताकि आपको NS200 और बैंकिंग रिलेटेड नए नए वीडियो मिलते रहेंगे Hello friends, welcome back to another video आज की वीडियो में हम NS200 के बारे में थोड़ा सा बात करने वाले हैं NS200 बे बाकी सारी चीज़े जो है काफी अच्छी है इसके बारे में कुछ कंप्लें करने लाए बिल्कुल भी नए है क्योंकि इसका mileage भी अगर देखा जाए तो काफी अच्छा है 200cc के मुकाबले में देखा जाए तो बाकी बहुत सारी भी चीज़े अच्छी है जैसे कि रोड पे चलते हुए इसकी ग्रीब भी जो है वो काफी अच्छी देती है और हाई स्पीड पे आप चलाते हो कभी तो ऐसा महसूस नहीं होगा कि वो रोड छोड़ के चल रही है पट एक जो प्रॉबलम है वो काफी ज्यादा एरिटेट और परेशान करती है वो है इ देख सकते हैं आप यहां पर यह पूरी लूज हो जाती है कुछ राइट करने के बाद ही यह देख सकते हैं आप यहीं सबसे बड़ा और इरिटेट कर यह जो चैन लूज हो ले माला प्रॉबलम है एनस 200 का वह बहुत ही ज्यादा परेशान करने वाला है हर 100-200 किलोमेटर की जैसे ही आप कंप्लीट करोगे चैन पूरी तरह से लूज होती है इससे में प्रॉबलम यह होती है दोस्तों कि जो पावर लूज होने की तरह आपको फिल होता है जो पावर की आनी चाहिये वाइक में वो नहीं आती है दोस्तों आपको भी अगर इस परकार की कोई प्रॉब्लम होगी और उसका सोलूशन अगर मिल गया होगा तो मैं जो कमेंट में बता दीजेगा कैसे उसका सोलूशन निकल सकता है क्योंकि मैं बहुत दिनों से यूज कर रहा हूं बाकि तो ऐसे कुछ बहुत मेजर प्रॉब्ल आपको इसके बारे में कुछ सोलूशन मिला होगा तो प्लीज प्लीज मुझे इस कमेंट में बताया दीजे क्या सोलूशन निकल सकता है मैं इसको कई बार बजाज के शोरूम पे दिखाया हूं जो सर्विस सेंटर है उनका वहां पे भी काम हो जाता है बस टेंपररी काम हो जाता है पर्मेंट सोलूशन अभी तो कुछ नहीं मिल रहा है वैसे कि मैं भी जानता हूं कि बजाज का यह प्रॉब्लम है ही कि चैन लूज होती है फिर भी अगर आपके पास कोई सोलूशन होगा तो प्लीज मुझे कमेंट में बता सकते हो आप वीडियो देखने के लिए थेंक्यू दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजे थेंक्यू